इस वीडियो में मैं आपसे एक एरर के बारे में बात करने वाला हूं एंड वो एरर आपको अक्सर देखने को मिलता होगा। जब भी आप लोग virtual box में Kali Linux को रन करते होंगे तो आपको यहाँ पे Black Screen का एरर देखने को मिलता होगा। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं क्या किया हूँ, virtual box में Kali Linux को यहाँ पे रन किया हूँ एंड मेरे को यहाँ पे क्या इशू आ रहा है कि देख सकते हैं यहाँ पे कि मेरा ये क्या हो गया कि जैसे मैंने Kali Linux को virtual box में रन किया तो यहाँ पे मेरे को ये Black Screen का एरर देखने को मिल रहा है। मेरा पूरा स्क्रीन ब्लैक हो गया है एंड यहाँ पे कुछ हो ही नहीं रहा। मतलब आप कहीं भी कुछ क्लिक करेंगे तो आपका कोई भी फंक्शन वर्क नहीं करेगा, कोई भी कमांड वर्क नहीं करेगा एंड ऐसे ही ये Black Screen रहेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि जो हमें ये virtual box में जब भी मैं Kali Linux को रन करने की कोशिश कर रहा हूं तो ये जो Black Screen का हमें एरर देखने को मिल रहा है, Black Screen का इशू देखने को मिल रहा है, हम लोग इस इशू को किस तरीके से फिक्स करेंगे। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना होगा, मैं इसको एक बार कट कर ले रहा हूँ एंड इसको यहाँ पावर ऑफ the machine पे क्लिक कर दे रहा हूँ एंड देखिए मैं इसको दोबारा से रन करने की कोशिश कर रहा हूँ एंड यहाँ पे क्या होगा कि ये मेरे को Black Screen का इशू दिखाएगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो मेरा Kali Linux का मतलब कि virtual box में रन करने का प्रोसेस था वो स्टार्ट हो गया है, बट ये मेरा Kali Linux open नहीं होगा, यहाँ पे मेरे को ये Black Screen होके रुक जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे Kali Linux का लोगो आ गया है एंड यहाँ पे ये जो लोगो के बाद ये ओपन नहीं हो रहा, जो हमारे virtual box में Kali Linux है यहाँ पे ये ओपन नहीं हो रहा है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि ये Black Screen होकर रुक गया है एंड इसके बाद यहाँ पे कुछ होगा ही नहीं। आप लोग कितना भी कुछ ट्राई कर ले इसमें कुछ नहीं होने वाला। अगर आप बंद करके इसको दोबारा भी चालू करेंगे तो ये इसी तरीके से Black Screen होकर रह जाएगा। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि जो हमें ये Kali Linux में Black Screen का एरर आ रहा है, जब भी हम लोग इसको virtual box में रन करने की कोशिश कर रहे हैं तो हम लोग इस एरर को किस तरीके से फिक्स करेंगे। तो इसको फिक्स करने के लिए हम लोग यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे कि अपने कीबोर्ड में कंट्रोल एल्ट और F1 button, ये तीनों बटन को एक साथ दबाएंगे, कंट्रोल एल्ट और F1 button को। तो जैसे आप लोग यहाँ पे कंट्रोल एल्ट और F1 button को एक साथ दबाएंगे तो आपको यहाँ पे लॉगिन करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर जो भी आपका यूजर नेम है आप लोग वो यूजर नेम यहाँ पे एंटर कर देंगे। तो जो मेरा यूजर नेम है आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया एंड उसके बाद क्या करना है कि अपने कीबोर्ड का एंटर बटन हिट करना है। तो जैसे आप लोग यहाँ पे कीबोर्ड से एंटर बटन दबाएंगे तो उसके बाद आ जाएगा पासवर्ड डालने का ऑप्शन। तो जो भी आपका पासवर्ड है आप वो पासवर्ड यहाँ पे डाल दें। तो जो मेरा पासवर्ड है वो मैं एंटर कर दे रहा हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं अपना पासवर्ड इंटर कर दिया हूँ एंड पासवर्ड आपको यहाँ पे दिखेगा नहीं। तो पासवर्ड डालने के बाद आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे कि कीबोर्ड से इंटर बटन दबा देंगे। तो जैसे आप लोग यहाँ पे इंटर बटन दबाएंगे तो यहाँ पे आपको लिख देगा the program included with Kali Linux GNUI system are free software and नीचे कुछ आपको दे देगा एरर का जो प्रॉब्लम आ रहा है एंड यहाँ पे फिर से आपको दे देगा कुछ कमांड इंटर करने का। तो आपको यहाँ पे क्या करना है कि मैं आपको एक कमांड बता रहा हूँ, जैसे आप लोग वो कमांड को इंटर करेंगे तो आपका Kali Linux start हो जाएगा एंड ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा, बट ये टेम्पररी है। फिर जब भी आप लोग अपने कंप्यूटर में virtual box में दोबारा Kali Linux को रन करेंगे तो फिर से आपको यही सेम प्रोसेस हर बार करना होगा। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे लिखना होगा sudo स्टार्ट एक्स। तो जो मैं लिख रहा हूँ वही सेम चीज आप लोग यहाँ पे लिख लेंगे। आप लोग यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे लिखा है सूडो स्टार्ट एक्स एंड उसके बाद आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इंटर बटन दबा देंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने इंटर बटन दबाया तो ये फिर से मेरे से पासवर्ड मांग रहा है, तो मैं यहाँ फिर से पासवर्ड यहाँ पे एंटर कर दे रहा हूँ एंड जो आपका पासवर्ड होगा वो एंटर कर देंगे एंड पासवर्ड आपको दिखेगा नहीं। उसके बाद आप पासवर्ड एंटर करने के बाद आप लोग कीबोर्ड से एंटर बटन दबा देंगे। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे मैंने कीबोर्ड से एंटर बटन दबाया तो यहाँ पे जो मेरा Kali Linux है ब्लैक स्क्रीन का जो हमें प्रॉब्लम मिल रहा था वो प्रॉब्लम ठीक हो गया एंड मेरे कंप्यूटर में मीन्स मेरे virtual box में Kali Linux ये ओपन हो गया है। जो हमें प्रॉब्लम मिल रहा था Kali Linux को रन करने में हमें दिक्कत हो रहा था virtual box में, वो हमारा ओपन हो गया। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं इसको मिनिमाइज कर दिया हूँ एंड ये Kali Linux run हो रहा है एंड ये हमारा virtual box में ओपन हो गया। अगर आप लोग यहाँ पे कहीं भी कुछ क्लिक करके इसको ओपन करते हैं तो ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दिया कि जो हमें ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम आ रहा था Kali Linux को जब भी हम लोग virtual box में स्टार्ट कर रहे थे तो उस प्रॉब्लम को हम लोग किस तरीके से फिक्स करेंगे। एंड ये मैंने आपको टेम्पररी तरीका बताया। अगर आपको दोबारा ये प्रॉब्लम आ रहा है जब भी आप लोग Kali Linux को रन कर रहे हैं virtual box में तो आप फिर से यही स्टेप को फॉलो करेंगे तो आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। तो इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दिया कि हम लोग किस तरीके से जो virtual box में जब भी Kali Linux को रन करते हैं तो ब्लैक स्क्रीन का इशू आता है, मतलब ब्लैक स्क्रीन का प्रॉब्लम आता है, उस प्रॉब्लम को हम लोग किस तरीके से फिक्स करेंगे। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ एंड अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो आप लोग मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।